कि गेर इरादातन हत्या जो थी अकस्मात जिसको कहते हैं इसमें हमने दो हिस्से कि अकस्मात तो किसी भी व्यक्ति से किसी भी स्थिती में हो सकता है थारी चलाता रहा है एक व्यक्ति और रास्ते में कोई भी बेध्यान हुआ या कोई रश करकर आ गया रहा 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 रह 10 डरन केस मरता हुआ छोड़ कर कोई भाग जाता है तो इसके लिए हमने 10 साल की सजा का प्रावदान होना चाहिए और ये नरेंद्र मोधी सरकार का उचित ही नेनए है कि आतंकवाद के लिए ये कानून में हमने जगे दी है इसके बाद भारत सरकार, किसी राजे सरकार, विदेश की सरकार, अंतर सरकारी संगठन के सुरक्षा को बाधित करने वाले कुट्यों भी आतंकवादी माने जाने माने वर मैं नहीं मानता इसमें कहीं पर भी कोई गुंजाईस बची है कि इसका दुरूपयोग हूँ और मैं सदन को आस्वस्त करना चाहता हूँ, कानून तो लिखी हुई चीज है, इसका अमल करते वक अगर कोई इसका दुरूपयोग करता है, यहां तक अमारी सरकार का सवाल है साब, हम उसको रोकेंगे भी और उसको नश्यत भी करेंगे, सजा भी देंगे, और सबसे उपर कौट है, अगर किसके ग्रिवंसिस है, तो यह आतंकवाद को रोकने का प्रोविजन भी कौट के उपर तो नहीं है, धारा लगते ही कौट इसकी मिमान सा करेगी, मगर इसके डर से आतंकवाद को ही न रोका जाए, मैं इस बात से सहमत नहीं हो सकता मानेवर, मैं सदन से अप मानेवर, संगटित अपराद के भी पहली बार वाक्ष्या की गई है, कई राज्य और राज्यतर घैंगे संगटित अपराद करती हैं, इसके लिए कोई विसोस कानून नहीं था, इसके अंदर हमने साइबर अपराद को, आर्थिक अपराद को, भूमी अथ्यानक को, हक्यार की व्यापार को, डकेती को और मानव लोगों की तसकरी करने व्यक्तियों की मानव तसकरी में इस सभी को इसके अंदर रखा है, आर्थिक अपराद की भी हमने व्यक्या की है, करंसी नौट, बेंक नौट, सरकारी स्टैम्प का कूटकरन, हवाला व्यहवार और बड़े पहम इसको भी आर्थिक अपराद की व्याख्यतिके तरफ पहली बार लाने का काम नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं और इससे मुझे लगता है कि नायपालिका का काम काफी सरल हो जाएगा मानेवर एक मैं इस पश्टिकरं करना चाहता हूँ कि गेर एरादातन हत्या जो थी अकसमाद जिसको कहते हैं इसमें हमने दो हिस्से किये अकसमाद तो किसी भी व्यक्ति से किसी भी स्तीति में हो सकता है एक गारी चलाता रहा है एक व्यक्ति और रास्ते में कोई भी बेध्यान हुआ या कोई रश करकर आ गया रहा है अकस्मात करने के बाद वो व्यक्ति स्वायम उसको पुलिस टेशन या तो हस्पिटल ले जाता है तो इसके लिए कम सजाका प्रावदान किया है और heat and run केस मरता हुआ छोड़कर कोई भाग जाता है तो इसके लिए हमने 10 साल की सजाका प्रावदान और मैं मानता हूँ कि इससे heat and run के केस में काफी कम ही आएगी पर ये करते करते जो डाक्टरों की नेगलिजन्सी से अगर किसी की मृत्ति आती है तो वो भी गहर इरादातन हत्या में आ जाती है इसकी भी सजा बढ़ गए तो हमने इसको एक मैं आज ओफिसल एमेंडमेंट लेकर आऊंगा डाक्टरों को इससे मुक्त कर गया है इंडियन मेडिकल अर्सोसेशन में मेरे साम वजवात करी थी हमने इसको मुक्त करने का प्रावदान किया मनेवर मौब लिंचिंग का नया प्रावदान हम लेकर आए है नसल जाती समुदाय या किसी संका के अधार पर एक टोला एकत्री ठोकर किसी को मार देता है तो उसमें मैक्सिमम फांसी तक की सजा की है होते थे मोबाइल होते थे और अलग-अलग धाराओं में अंतमे कानून में कानून के घैप का फाइदा उठाकर वो छूट जाते हैं थे स्नेचिंग के लिए भी हमने कानून लाया है और मानेवर गंबीर चोट का जो कानून था इसमें भी हमने दो डिविजन करे हैं किसी किसी के सरपल लाठी मार दी इंजड हुआ तो उसको सजा तो होनी चाहिए परन्तु लाठी मानने के कारण वो ब्रेंडेड हो गया या अपाहीज हो गया तो इसकी सजा इतनी नहीं होनी चाहिए तो संपून अपाहीज था या तो ब्रेंडेड के किस में हमने 10 साल तक का कठ थोड़ डंड देने का प्रावधान किया है इसको सेपरेट किया है माननेवर गंबीर चोट का जो खंड 117 है उसमें दस साल की उम्रकैत का हमने प्रावधान किया है